इसका मतलब यह है जो कट्ठड़ पंत को फैला रहे है जो जिहाद के नाम पर तमाम तरह के जिहाद फैला रहे हैं इसका मतलब यह की वो समाज को इसलाम को कमजोर करने का काम करड़ लू रहे हैं कि लडिकी होती है तो उगा भी ज़रूत है और अगर हम उसको बाहर लारहा है चाहे वो फिल्म-के माध्याम से हो शैयो अंधरों लों के माध्यALK से हो तो इसका मतलanten अच्चा गयर साफ करें उनका एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो कहते नजर आ रहे हैं कि लड़कियां एक ऐसी चीज होती हैं जिसके उपर बड़े से बड़ा फिसल जाता है जिसमें उन्होंने कहा कि विश्वामित्र में का को देखकर फिसल गये थे असराम बापूर बड़े बड़े जो जो इस सरां के बाबा पकड़े गये हैं वो लड़कियों के चकर में ही फिसले हैं उन्हें ने कहा कि लेड़की चीज ही ऐसी होती है कि बड़े से बड़ा फिसल जाता है इस बयान की काफी बड़ी निंदा हो रही है चाहे पॉलिटिकल पार्टियां हो या फिर हम उसकी बा से पहले तो मैं यह कहोई है कि यह बसार मीया है कि आशी हुथ जाता है मरदों का कोई नजर का दोश नहीं होता इस तरह कि बयां देते और जब बन चाहे तब उठाके ठेक देते हैं, कोई वस्तु नहीं है, इंसान है और उपर वाले में दो ही चीज़ाद बनाई है, इंसान की, एक मर्द एक औरत, हर उसमें जानवर हो, इंसान हो, कीड़े हो, मकोड़े हो, हर जगा पर, दो तरह की नर और मादा पाये जाते हैं इसके लगा और कुछ नहीं कहा जाता है, तो बाकी, अगर आप इंसान नहीं समझते हैं, चीज़ समझते हैं, तो ये बहुत दी बेहरती की बात है, कि आप अल्ला की बनाईवी चीज़, उपर वाले की बनाईवी चीज़ को, आप सामान वस्तु समझते हैं, उसकी भावना की ब्रपमकाइब है, तो ये बात वहत बिलकुल बडमको जो बनाईवी में वूम्क भावित्व, समझते हैं, उसके बात बहुत की बएधने से ऐने निथा रहरा है, और उसके बात तरह सारी लडिकियों का बगकार हूआ, उसके बाद बहुत सारी preciso of Hindu लडिक्यों ने आत्म पहत्या भीक्ति और उसके बाद ये एक लोकल नियूस्पेपर ने इस दियूस को निकाला उसके बाद ये मावदा चर्चा में आया था। इसको लेकर ये बात कही जा रहे है अजमे 92 की बात करें आप तरहूर फिल्म जो आजकल दोनों ही चर्चा में बनी हुई है। बहत्तर हूर पे सवाल हो या पे सवाल हो अजमे 92 पर। ये ही बोला जा रहा है कि एक मुसल्मानों को इसलाम को टागेट करने की साज़िश है दोहजा चौबेस की तियारी है। आप कैसे देखती है अजमे 92 फिल्म की बात हो या बहत्तर हुए। देखे जब समाज में कोई गंदगी फैलती है तभी जो है उसको दूर करनी का प्यास होता है। रोज खाना खाते हैं रोज नहाते हैं फिर भी अपने कपड़े रोज हमको साफ करने पड़ते हैं अपने जूठे बशन साफ करने पड़ते हैं इसका मतलब यह GISते नहीं और दू जरूरत कमियों लुआ कि आ सुइल के को डिशा पतंकर भषलिए को जाना है नहों में जिए अध्य की journey आइना है ध्यार की समय को तोर्म है के कवनिश्ट के खेप त्यों प्रसूत किया है तिहास को बदलनी की कोशिश किये हैं चाहे वो कमनिश्ट हो चाहे वो अंग्रेज रहें हो सबने हमारे तिहास को बदलने के इसके श्राड करने की कोशिशुश है तो आज अगर इस तत्य के घटनां available to लोगों के सामने अने वाली पीडी के आमने एक रिकॉड हो जाएँगी हमेशा हमेशा केनले रहेंगी है इस तरह कि फिल्म में वन दोश इस पर पेटना जरूर हाइथ अभी देखिए आप पिछले समय में बाल विवा पे रहा हो, चाहे विद्वा विवा पे रहा हो, चाहे विद्वाओं की जिंदगी पे रहा हो, तो इस पर भी तो फिल्मे बनी है, और एक बदलाव आया है, लोगों के अंदर एक चेंज आया है, समाज में बदलाव आया है, तो इस तरह की फिल्में बनेंगी तो एक चेंज आएगा, तो कि बहतर हुरे लोगों को, हमारे मुस्लिफ समाज की युवाओं को सपना दिखा जरके, कि आप अल्ला के नाम पर, धर्म के नाम पर शहीद हो जाएंगे, इसलाम के नाम पर शहीद हो जाएंगे, तो मरने की बाद आपको बहतर हुरे मिनेंगी, तो एक जो सपनों की दुनिया लोगों ने दिखाई है, हमारे समाज की तस्वीर को बदलने का काम करेगा, य fronts बहुत जरूरी है इस तरह की फिल्में बने, और बहुत ही जरूरी है, कि लोग इस तरह की फिल्मों के मार्जम से जागरों को इस तरह की फिल्मों को देखने जाएं आपनी कहा कि इस तरह के मुद्धें हैं अगर इस तरह के मुद्धों पर फिल्म बनती है तो समाज में काफी बड़े इस तरह पर अवेरनेस का काम करती है लेकिन अगर इस तरह के मुद्व पर फिल्म बनती है तो एक ये भी बड़ा नेरेटव ये चलाया जाता है कि मुसल्मानों को टागेट किया जा रहा है लोग उस पर अक्सर फस्ते में भी नजर आते हैं तो जिस अवैनिस की हम उमीद कर रहे हैं या बहतर हूर जैसे मुद्ध है या आज में 92 की बात करें अगर रेप हुआ है तो हमें उसको एकसेप्ट करना पड़ेगा कि जो अपरादी धर्म का अबादा ओड़कर इस तरह क्रित्य कर रहे हैं उनको हमें करना पड़ेगा और उस पर खुलकर बात करने पड़ेगी चाहिए 72 हूर हो या फिर 92 घटना हो आपको लगता है कि लोग इस पर खुलकर अब इसको एकसेप्ट कर पाएंगे और उनको आएगा कि धर्म की बात नहीं अपरादूं की बात है जो लोग यह कह रहे हैं कि एक इसलाम को तारगेट किया जाता है तो इसलाम को तारगेट तो वो लोग कर रहे हैं जो धर्म के नाम पर लोगों को भड़काने का बहलाने का और कट्टर बनाने का काम कर रहे हैं और अभी जो जिस तरह से समाज में हमारे प्रदुसर फैल गया है गंदगी आ गई है चाहिए वो मुस्लिम लड़कियों की जीवन को लेकर के हो चाहिए हमारे किसी भी तरह की समाज में अच्छी बाते हो रही है तो लोगों को लग रहा है कि इसलाम को टार्गेट किया जा रहा है किसी भी चीज को बुरी कूपर्था को बदलने की बात की जा रही है तो इसको बदलने की ज़रूत है और इसलाम में जो है वो कट्रता बहुत बढ़ती जा रही है हमारे जो समाज के मुला हैं, मौलवी हैं, जो कट्टर पन को फैला रहे हैं, जो जिहाद के नाम पर तमाम तरह के जिहाद फैला रहे हैं, इसका मतलब यह है कि वो समाज को इसलाम को कमजोर करने का काम कर रहे हैं, इसलाम को कमजोर करने का काम वो लोग नहीं कर रहे हैं, जो स समाज को समाज की गंदगी को साफ करें समाज से दूसर को हटा रहे हैं पानी को साफ किया जा रहा है इसका मतलब यह कि पानी को पीने लाइग बनाया जा रहा है इसका मतलब यह कि इसलाम को सर्वाइब करने लाइग बनाया जा रहा है अभी क्या है इसलाम के नाम पर हर पूर इसलाम को टार्गेट किया रहा है इसलाम को बचाने की कोशिश की जा रही है और इस तरह के जो उल जूल बयान दे करके आप इसलाम को गंदा बना रहे हैं इसलाम को सर्वाइब पर निलैग नहीं बढ़ा रहे हैं आप क्या मानते हैं लेकिन जो कुछ लोग हैं जो टीवी चैनल्स पर रेप्रेजेंटेशन करने के लिए आते हैं पूरे धर्म की उनकी ही सोच लोगों तक पहुंचती है क्योंकि कहीं न कहीं उनकी राजनियतिक अपने इंकलिनेशन या महत्वा कांशाए होती हैं उनको पूरा करने के लिए वो इस तरह की बाते करते हैं लेकिन जिम्मेदारी समाज पर भी आती है कि आपको भी खुलकर इन सारी चीज़ों पर आना होगा नाजियन जी एक सवाल ये है कि जब हम इन सारे मुद्दों पर बात करते हैं तो रेडिकलाइजेशन पर जरूर बात होती है कि जो कटरवाद यूवाओं को इन सारी चीज़ों के माधियम से हम होता हुआ देखते हैं जैसे बहुत तरह गुरों की बात आ रही है टेरर आउटफिट्स जो आतनकवादी संकटन है ग्लोबली वो इन सारी चीज़ों का हवाला देकर गरीब मुसल्मान यूवां को इस्तेमाल करते हैं और अगर गुरों की बात करते हैं तो हदीशों में इसका जिक्र भी मिलता है समाल यह है कि आप तक इन सारी चीज़ों पर किसी भी मुसलिम ऑर्गनाइज़ेशन का कोई काउंटर नेरेटिव हमने अब भी तक नहीं देखा क्योंकि वो इस तरह की चीज़ों में सलिप है और वो नहीं चाहते हैं कि समाज में बदला हो और आपने गरीब तक की और यह फिर पढ़े लिखी तब के हैं चाहे वो लादेन की बात करें चाहे आप देसे बात की बहुत भी पढ़े लिखे मार्शल माइंड है उसके बाव जो इस तरह की हरकते कर रहे हैं इसका मतलब यह कि बहुत सो समझ के टार्गेट किया जा रहा इसलाम महबत और भायचारे अमन की साथ चलने के लिए नहीं अमन की बात ही छोड़ दिए यहां तो इसका चरता बंदू की गोली पर इसलाम को फैलाएंगे इस तरह की सोच को ले करके चलेंगे तो समाज में सर्वाइब नहीं कर पाएंगे और इसलाम को कहीं भी फलने इसलाम की इतिहास को अगर सुधारना है तो इन सब लोगों को मुखर हो करके सामें आना चाहिए कि इस तरह की चीजों को काउंटर करिए कि आप इस तरह की चीजे इसलाम में नहीं है सिर्फ अपने धर्म की दुकान नहीं चलाई है या फिर सिर्फ अपने पॉलिटिकल अकांशाओं को पूरा करने के लिए राजनेतिक अकांशाओं को पूरा करने के लिए इस तरह के बयान भाजियां दे करके आप समाज को बदलने का काम नहीं कर सुथे आप समाज को दूस कहा कि सहीछ चीजे हमें आगे ले जाने की ज़रते ताकि आने वाली पीडियां जो सही एधास है उसकी जानकारी रख सकें और हम अपने आने वाली पीडियों के लिए क्या छोड़कर जा रहें जो हमने शुरुआत से बात की थी जा जमे चृश्ती ने बात कही और तो लेकिन वो so called मौलाना उनके मुझे सरह की बात सुनके मैंने कोई एक खासा या जो रोश नज़र आना चाहिए था वो नज़र नहीं आ रहा है मुझे महिलाओं का या यू हुआँ का आखिर ऐसे लोगों के जो अबहदर टिपड़ी हैं उनको बरदाश क्यों किया जा रहा है सकते पहली बार तो महिलाओं इसनी जागरूप नहीं है उनको लग रहा है कि जो मौलाना के देते हैं जो यह कह रहे हैं कि हदीसों में लिखा है वह ठीक है उसी को हमें माने के चलना की वो अल्ला की बनाई हुए कुरान को नहीं मानेंगे नहीं उसको जानने की कोशिश करे इसमें महिलाएं भी जागरूप नहीं हो पा रही वो जगह जगह पर इस सिमा पे जाती है जगह जगह पर जो हर शुक्रवार को आप देखिए दरगाओं में मस्जिदों में सवान जगह के बयानात तक्रीरे होती हैं उसको सुनने के बाद लोग अपने दिमाग को बदल ही न आएगा तो यह मुस्री महिलाओं की बड़ी कमी है कि वो इसकराशी परिवर्तन को उपी करें इस स्थी कार नहीं करें तो हम इसकर होँ है तो आपको पता होना चाहिं ऐल्ए स्यंहम दिया गया है कि मलते हैं और SMITH जा कौर झसकर लीडетр जर्गृत कमाम सब्सक्राइब कर 12 का दिकार है नहीं किसी और किस में शादी में और देखेजों पलता देने का रेकान रहे हैं, उससे मांगने का दिका रखी है, तो यानि कि आचक कर रहने का ध्यूभ रहने का, लिसलिए उपको जागरूक करना जरूरी थ cœur जागरू है कि जय बिल्कुल आपने सही कहा कि मुस्लिम महिलाएं में जागरुपता की कम ही नजर आती है और यही वझा है कि सदियों से मुस्लिम महिलाएं अपने अधिकारों से वंचित हैं और अधिकारों वश्यालिया सुर्ट होती है और उसको और आगे DRD बढ़ाती से पथी प्रपिर जाती है कि आप सवाल नहीं कर सकते अपने अधिकारों की एसलाम के हवाले देकरों को दबान कोशिश की जाती है ये रुखना बहुत ज़रूरी है नाजीन की बहुत बहुत धन्यवाद आपका आप चर्चा में जुड़ी है और आपने हमाज साथ बात कि इसके लिए आपका बहुत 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 एक बहुत फिर से दन्यवाद नमस्कार जय हिंद जय वारिक जय निवाद आपका जय हिंद बने मात्रे